Hello students, general mental ability lecture eight है, B Ed entrance exam 2024। आज का हमारा टॉपिक है क्लासिफिकेशन। सबसे पहले क्लासिफिकेशन बता दूं कि इसमें हमें सेम क्वालिटी के जो थिंग्स हैं या प्रोडक्ट है जो भी है उनको अलग करना है, और जो स्ट्रेंज होगा उसमें यानी कि जिसमें वो क्वालिटी नहीं होगी, कोई पर्टिकुलर क्वालिटी जिसके बारे में बाकी के तीन एक जैसे हैं और जो अलग होगा उसको आउट करना है, मतलब वो हमारे पास सही ऑप्शन होगा। जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन में आप देख सकते हैं कि चेयर, सोफ़ा सेट, कारपेट, तो ये तीनों ही घर के अंदर यूज़ होने वाले इंटीरियर्स का पार्ट है, जबकि फुटबॉल अंदर घर के अंदर यूज़ नहीं होता, ये एक खेलने के लिए फुटबॉल तो उसका स्पोर्ट्स का सामान है, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं मोबाइल ऑयल, यहाँ पे स्पेलिंग में थोड़ी सी दिक्कत है, तो मोबाइल ऑयल जो कि लुब्रिकेशन के काम आता है, है ना, जो गाड़ियों में लुब्रिकेटिंग एजेंट की तरह काम करता है, जो उस, उसके पार्ट्स हैं उनको लुब्रिकेट करता है, स्मूथ चलने में हेल्प करता है। केरोसिन ऑयल, पेट्रोल और डीजल ऑयल, ये तीनों ही फ्लेमिंग एजेंट्स हैं, ईंधन के रूप में काम करते हैं, जबकि जो मोबिल ऑयल ऑयल है ये लुब्रिकेशन के काम आता है, यानी कि स्मूथ चलने के लिए गाड़ियों में दिया जाता है। बाकी के ये जो तीन है बी, सी और डी, इसका इनका काम जलाना, ईंधन की तरह जलना है, जबकि मोबिल ऑयल अलग होता है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, थर्ड है हमारे पास लेपर्ड, बी ऑप्शन है टाइगर, सी ऑप्शन है कुगा और डी ऑप्शन है फॉक्स। तो मैं बता दूं लेपर्ड आपको पता होगा, जैसे कि वो लेपर्ड होते हैं जंगल में, बाघ, टाइगर, चीता और कुगा भी, जैसे प्यूमा जिसको बोलते हैं हम, है ना, तो ये भी आ, शेर की ही प्रजाति में है। तो ये तीनों ही कैट फैमिली के हैं, जबकि फॉक्स डॉग फैमिली का है, जो लोमड़ी है वो कैट फैमिली का नहीं है जानवर। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। बाकी के तीन लेपर्ड, टाइगर और कुगा तीनों ही कैट फैमिली के हैं, शेर की प्रजाति के हैं, बिल्ली की प्रजाति के हैं। शेर की तरह जैसे टाइगर, बाघ, चीता, ये सब एक ही प्रकार के हैं, लेकिन जो फॉक्स है वो अलग है। देखो यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन में वाइफ, फीमेल, मेल, फादर, तो यहाँ पे वाइफ, फीमेल, मेल और उसके बाद फादर, तो इनमें से फादर जो है वो अलग करैक्टरिस्टिक है इसका, जबकि मेल, फीमेल और वाइफ ये अलग करैक्टरिस्टिक के हैं, तो फादर इनसे रिलेटेड नहीं है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा यहाँ पे। नेक्स्ट चलते हैं, Instruct, teach, educate and attend. तो यहाँ पे इंस्ट्रक्ट, टीच, एजुकेट, तो ये तीनों एक ही करेक्टरिस्टिक के हैं, ये तीनों टीचिंग के काम आते हैं। टीच, किसी को सिखाना हो तो ये उसी इंस्ट्रक्ट कर सकते हैं हम किसी भी बच्चे को टीच कर सकते हैं, एजुकेट कर सकते हैं, लेकिन अटेंड करना, अटेंड करना मतलब किसी भी इवेंट को अटेंड करना, उसमें हाजिर होना, तो ये अलग है, इसमें सिखाना नहीं आता। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है हमारे पास। नेक्स्ट चलते हैं, boy, infant, mother and father. तो इन तीनों में ही हमें जेंडर का पता चल रहा है, लेकिन इन्फेंट यानी कि शिशु, इसमें हमें जेंडर का पता नहीं चल रहा, तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट है हमारे पास थ्री व्हीलर। थ्री व्हीलर मतलब जैसे ऑटो होते हैं, है ना, थ्री व्हीलर। उसके बाद टैक्सी, बस और टैंकर। ये तीन ऊपर वाले जो ए बी सी हैं, इन तीनों में ही ये ट्रांसपोर्ट करने के काम आते हैं पब्लिक के, लेकिन जो टैंकर है वो ट्रांसपोर्टेशन के काम नहीं आता। तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो है राइट आंसर है। बाकी के तीन में लोग ट्रैवल करते हैं, है ना, पब्लिकली ग्रुप में ट्रैवल कर सकते हैं, लेकिन डी ऑप्शन में ट्रैवल नहीं किया जाता। पर्सनली ये किसी ना किसी टैंकर, टैंक, टैंक जो है ट्रैवल के काम नहीं आता, तो इसलिए डी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट होगा। एट्थ में हमारे पास है A handle, chair, chair cover, sorry chain cover, दोबारा बोलती हूँ, ए ऑप्शन है हमारे पास हैंडल, बी है चेन, सी है चेन कवर और डी है साइकिल। तो हैंडल का मतलब है, हैंडल का मतलब है जो पकड़ने वाला हैंडल होता है वो, चेन, ठीक है, जो साइकिल में लगती है, चेन कवर जो उसके ऊपर कवर लगा होता है, लेकिन साइकिल मतलब पूरा का पूरा साइकिल है ना। तो साइकिल में जो हमारा जो साइकिल है पूरा, उसमें चेन होती है, चेन का कवर होता है, हैंडल होता है, जबकि साइकिल पूरी एक चीज़ है साइकिल, तो इसीलिए ये बाकी इसके पार्ट्स हैं और साइकिल पूरा का पूरा साइकिल है। तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, क्योंकि बाकी तीन इसके पार्ट हैं, जबकि साइकिल पूरा का पूरा एक ट्रांसपोर्टेशन के लिए व्हीकल की तरह काम करता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट है हमारे पास नाइन्थ क्वेश्चन है वॉयलेट, ग्रीन, रेड, गोल्ड। तो साफ पता चल रहा है तीन जो हैं वो तीन रंग हैं नेचुरली जो इंद्रधनुष में रेनबो में होते हैं, जबकि गोल्ड ये कोई रंग नहीं है, ये इनसे मिक्सचर मिक्सचर करके बनाया गया कलर है, तो गोल्ड इनसे अलग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए ऑप्शन है आयरन, बी ऑप्शन है सिल्वर, सी ऑप्शन है जिंक, डी डी ऑप्शन है ब्रास। तो आयरन, सिल्वर और जिंक ये तीनों के तीनों एलिमेंट्स एलिमेंट्स हैं, जबकि जो ब्रास है ये एलॉय है। एलॉय मतलब जो कि मिक्स, मिश्र धातुएँ होती हैं, जो कि दो धातुओं को मिला के, दो या दो से ज़्यादा धातुओं को एक अलग अलग मात्रा में मिला के बनती हैं मिश्र धातुएँ। तो ब्रास एक मिश्र धातु है, तो तीनों की तीनों ऊपर वाली धातु और यहाँ पे एलिमेंट है धातु है, और जो डी ऑप्शन है हमारे पास वो एक ब्रास मतलब मिश्र धातु एलॉय है, मिक्सचर है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।